देविड जे श्वास दा अगला विशा है ग्यान ही शक्ति है जेकर तुस्य एदा रचनात्मक पर योग करो बुद्धी दे बहाने बाजी नल जुड़ी एक गल्त तार नाई है के ग्यान ही शक्ति है पर एगल पूरी तरह ठीक नहीं है एक विलद्धी ठीक है ग्यान केवल स समबावित शक्ति है ग्यान शक्ति तदों बन दै जोदो एदा इस्तेमाल कीता जान दै ते केवल तद ही जदेदा इस्तेमाल सकारात्मक जा रचनात्मक होवे एक वार महानवी ग्यान का इंस्टाइन तो किसे ने पुछया के एक मील विच किन्ने फोट हुन दे हन दिमाग विच एहुजी जानकारी क्यों परा जड़ी मैं किसे किताब तों दो मिंटाच हासल कर सकता आइंस्टाइन ने सनु एक वड़ा सबक सिखाया उना दा मनना सी के सनु अपने दिमाग नू तथा जानकारी दा गुदाम बनाऊन तो बचना चाहिद है के ते दी बजा ये ज्यादा महत्त पूरण होएगा के असी अपने दिमाग तो सही टांग नाल सोची एक वार हैंडरी फोर्ड ने द शिकागो ट्रिब्योन ते मान हानी दा मुकदमा ठोक देता कारने सी कि ओ सखबार ने फोर्ड नूँ अग्या निग्या देता सी फोर्ड ने उनानुए स स्वालां दे जवाब नहीं दे पाए क्योंकि उना दी फॉर्मल सिख्या कट होई सी आखरकार फोर्ड काफी परेशान होके गुसेच बोले मैं इना स्वालां दे जवाब दे नहीं दे सकता पर मैं पंज मेंटांच एहो जे आदमी नू लब सकता जिड़ा इना सारे स्वाल स्वालां दे जवाब जान दा होई हैंडरी फोर्ड ने फालतू दे जानकारी हासल करंच कदी रुची नहीं सी लई उनन वेगल पता सी के जड़ा हर सफल एक्जीकेटिव जान दा दे माग दू तर्थां दा गैरेज ना बढ़ाओ ए जानकारी रखो के जानकारी कितों पर दा दा प्रेजडेंट है टीवी ते एक हर्मन प्यारा किज प्रोग्राम आ रहे है सी जिस आदमी तो स्वाल पुछे जारे सन वो पिछले कुछ हफ्ते आ तो लगातार आ रहे है सी उहार तरह आंदे स्वालां दे जवाब दे सकदा सी चाहे होना चों कुछ स्वाल किन्ने म पुरुखता पूरान क्यों नहों जदो उस आदमी ने एक बहुत मुश्किल स्वाल दा जवाब देता जिद अस बंद अर्जंटाइना दे किसी पहाड ना अलस बंदत सी ता मेरे मित्तर ने मैंनू क्या तो अनू की लगदा कि मैं इस आदमी नो किन्हें डॉलर दी नौकर राट सकता है याद कर सकता है वो एक इंसानी एंसाइक्लोपीडिया है ति मैं समय दा कि मैं 300 डॉलर चे कि चंगा एंसाइक्लोपीडिया खरीच सकता है असल चे शायद एक कीमत वी उसले ही ज्यादा होईगी येस बंदे नू जिनना पता है उदा 90 फीसद दी इस साथा मैं दो डॉलर दी जनरल नॉली दी किताब तो ही मिल जाएगा मैं अपने इंचो गिर्दे हो जी लोकानू चोना जीड़े समस्यावानू सुल जा सकते होन जीना कुले विचार होन जीड़े सुपने वेक सकन ते फिर इना सुपने अनू साकार कर सकन जिस बंदे कुल विचार हन उमेरिनल पैसे कमा सकता जीड़े कुल सिर्फ तत्थान उमेरिनल पैसे नहीं कमा सकता बुद्धी दी बहाने बाजी दे इलाज ले तेन तरीके बुद्धी दी बहाने बाजी दे इलाज दे तेन असान तरीके हन अपने बुद्धी नू कदे कट करके नाम मापो ते दूज अपने वदिया नुक्तियां ते त्यान केंद्रत करो, अपने गुणानों खोजो, याद रखो, महत्तव एस गल्दा नहीं के तो अडिच, किन्नी बुद्धी है, बलके महत्तव इस गल्दा है, कि तुसी अपने दिमाग दा किस तरा इस्तेमाल कर दियो, एस गल्द ते सेरना खपाओ कि तोड़ी आईक्यू का टै, बलके अपनी सोचन दी शक्तिनू सकारात्मक करो, दूसरा, अपने आपनू बार बार याद दिलाओ, मेरी बुद्धी तो ज्यादा महत्तव पूरन है मेरा नजरी, नौक्री ते करवेट सकारात्मक नजरी दा अभ्यास करो, कम टालन दे तरीके लबन दी बजाए कम करन दे टांग खोजो, अपने आप्च मैं जित्रेयाहां अंदारवया विक्सत करो, अपनी बुद्धी दा रचनात्मक दे सकरात्मक इस्तेमाल करो, अपनी बुद्धी दा इस्तेमाल इस्तरां करो, के तुसी जित जाओ, अपनी बुद्ध अपने दिमाग नू रचनात्मक बनाओ ते नमे नमे विचार ओन दियो, काम करन दे नमे ते बेतर्टा अंगलब दे रहो, अपने आपनू पुछो कि मैं अपनी विचार शक्ती समरत्थादा इस्तेमाले ते हास रचंच कारें, जा इते हास नू रचंच कारें, तीसरा, कोई फाइदा ने, मेरी उमर ज्यादा या कट है, उमर दी बहाने बाजी अससफलता दी के होजी बिमारी है, जिस नल दोश उमर दे मत्थे ला देता जान दा है, ये दे दो असानी नल पच्छाने जान वाड़ी रूप हन, मेरी उमर ज्यादा है ते मेरी उमर जे बहुत कट है, दा ब्रांड तो उसी हार उमर दे सेंकड़े लोकानों अपनी यह सफलता बारे इस तरह दी अंगलां कर दे सुने होएगा यह कामची सफल हों लई मेरी उमर बहुत ज्यादा या बड़ी काट है अपनी उमर कारणी में वो नहीं कार सकता जिड़ा में करना चौंदा हाँ जिड़ा करंच में समरत था यह हैरानी जानक है पर बहुत काट लोग इस तरह मैसूस कर दे हां कि उना दी उमर किसे काम ले बिल्कुल ठीक है एस बहाने ने हजारां लोका ले सच्चे मौकियां दे दर्वाजे बंद कर दे हन वो सोच दे हन कि उना दी उमर ही गल्त है एसलिए यो कोशिश करन दा होसला भी नहीं कर सकते उमर बारे बहाने बाजी दा सब तो हर्मन प्यारा रूप है मेरी उमर ज्यादा है ए बिमारी बड़े सूखम तरीके नल फिलाई जन्दी है टीवी दे सीरियल लंच वखाया जन्द है कि जदो कंपनी दे मेल दे कारण के से एक्जेक्युटिव दी नौकरी छोटे जन्दी है वो बेरुजगार हो जन्द है उन्हों किते भी नौकरी नी मिल पॉन दी क्यों क्यों दी उमर ज्यादा हो चुकी है मिस्टर एक्जेक्युटिव मी न्याताई नौकरी दी तलाश कर दे हन पर उनानू नौकरी नहीं मिल दी ते एस दोरानू कुछ समा आतम हत्या दे वी कलब दे विचार कर दे हन ते अन्तेच इस नतीजे ते पुझदी हन के होन अपने आपनू रेटाईर समझ लैन वेचे समयधारी है चाली तु बात वड़ी जिन्दगीच मुश्कलां क्यों वज्जान दी हन ए विशा नाटकां थी मैगजीनां दी लिखांचार मन प्यार है एसली नहीं क्योंके इस विच सचे ता थान बलके एसली क्योंके बहाना लबन वाले बहुते लोग इसे तरह दे नाटक विखनां चांदी हन ते इसे तरह दे लेख पढ़नां चांदी हन उमर बारे बहाने बाजी दा इलाज की है उमर बारे बहाने बाजी दा इलाज कीता जा सकता है कुछ साल पहला मैं एक सेल्स ट्रेनिंग प्रोग्राम दा संचालन की था ता मैं एक चंगे सीरम दी खोड कीती जिड़ा एस बिमारी दा इलाज दा करदा ही सी नाले भी पका करदा सी के बिमारी तो नों कदे भी न होगे एस प्रोग्राम विच सेसल नान दा एक ट्रेनिंग सी चाली साल लंदा सेसल निर्माता दा प्रतिनित बढ़ना चौनदा सी पर सोच दा सी के उदी उमर हो चुकी है उनने किया मैंनों शुरू तो सारा कुछ करना पाएगा हुन मैं इस तरह के बें कार सकता हुन ता मैं चाली साल दा हो गया मैं ज्यादा उमर दी समस्या ते सेसल नाल कई वरी गल्लां कीतिया मैं पुराणिया दौईयां दा इस्तेमाल कीता तो अड़ी उमर हो नहीं हों दी है जिनी तुसी समई दे हो पर मैं मैसूस कीता है कि उदा मर्जी इस दौई नाल ठीक नहीं हो रहा ज्यादा तर लोग ये दे जवाब बेच कहन दी हन पर मैं अपने आपनों बुड़ा समई दा हा आखर कार मैं एक इहुजा तरीका लब भी लिया जड़ा जदू अंकाम कर गया एक दिन मैं सेसिल नूँ किया सेसिल मैंनों दसो कि किसी आदमी दी रचनातमक उमर कदों शिरू हों दी है सेसिल ने जवाब देता मैंनों जाब दा है जे करो तन द्रोस ते एपने कामनों पसंद कर दा हुए तो कौई भी बंदा 70 साल दी उमर तक रचनातमक काम कर सक रहे ठीक है मैं क्या बहुते लोग 70 साल हां तो बाद भी बड़े रचनातमक काम कर दी है पर में तॉडेनल सहमत हो जाना कि किसे बन देदी रचनात्मक काम करण दी उमर वी सालतों सतर सालते विचकार हुन दी है इस दोरान उदे कोड़ पंजाज साल मतलब अधी सदी हुन दी है सेसिल में क्या है तुसरी हुने चार्डी सालां देओ तोड़ी रचनात्मक जिंदगी किनी खतम हो चुकी है 20 सालों ने जवाब देता ते तोड़ी रचनात्मक जिंदगी हुन किनी बाकी है 30 सालों ने फिर जवाब देता दुज्जे शब्दान जो सेसल तुसी हुने अद्दा राव वी तै नहीं किता तुसी हुनताई अपनी रचनात्मक जिंदगी दे केवल चाड़ी फीस सदी हिसे नूँ पूरा किता है मैं सेसल वलवेख्या मैसूस केता के गलोदे दिल नूँ पा गई उदी उमर बारे बहाने बाजी एकदम दूर हो गई सेसल ने देखिया के उदे सामने जे बहुते अफसर पूरान साल मजूद हन हुने ताईयों सोच दा सी मैता हुन बुड़ा हुच चलियां पर हुनों सोचन लग पया है मैं आज भी नौजवान है सेसल ने हुन मैसूस कीता के साड़ी उमर किनी है इस गल्दा कोई खास महत्तव नहीं हुन दर असल उमर बारे साठा नजरीया इसाड़े लई वर्दान जासराप बन जान दै उमर बारे बहाने बाजी दा इलाज करना तोड़े ली मौकियां दे ओ बान दरवाजे खुल जानगे जिनांते एस बिमारी दे कारण ताला लगया हुया सी मेरे एक रिष्टेदार ने वकवक तरांदे काम करन वेच अपने कई साल बरबाद कीते जिवें सेल्स मैंशेप, अपना बिजनस, बेंक किच काम पर हो ये तैय नहीं कर पाया क्यों की करना चौनदा सी, जा उनूं केडा काम पसांद सी आखर कारो इस नतीजे दे पहुंचिया क्यों पादरी बनना चौनदा है पर जदो उन्हें इस बारे सोचिया तो उन्हें पाया कि उधी उमर ज्यादा हो चुकी है उन्हें पंताली सालादा सी, उधे तेन बचे सांते, उधे कोल ज्यादा पैसे भी नहीं सन पर खुश नसीबी नाल, उन्हें अपनी सारी ताकत जुटाई ते अपने आपनूं के अच्या है मेरी उमर पंताली होवे जां पैंट मैं पादरी बनके दिखावांगा उधे कोल द्रेडिन मिस्चेदा पंडार सी, तेदे सिवा उसकोल कुच्छ वी नई सी, उन्हें विसकानसन अंदर पांज साल्ला तरम शास्त्र ट्रेनिंग प्रोग्रामच अपना नालिखालिया पांच साल बाद उपादरी बन गया ते इलनाई दे चर्च वेच अपना मनोरत हासल करंच सफल होया बुड़ा? बिल्कुल ने उने ते उदे सामने वीच साल दी रचनात्म के जिन्दी बाकी सी, मैं इस बंदेनू होने मिलिया सी उने मैंनों दस्या जे पंताली साल दी उमर चेन्ना बड़ा निर्ना नालिया होन्दा ता मेरी बकाया जिन्दगी दुखा नल पर ही होन्दी जदो के होन मैं अपने अपनों नई जवान समय दा जिन्ना मैं पच्ची साल पहल नौसे तो धी उमर कट लगवी रही सी जदो तुसी उमर दी बहाने बाजेनू हरा देन देओ ता सुब आवक नतीजे उन्दा के तो अडेच जवान उमर दा आशावाद आ जन्दा तुसी जवान दिखन भी लगदेओ ते ज़दों तुसी उमर्दियां सी मावानों अपने डर्नल जित लन्देओ ता तुसी अपने जिंदगी सालता जोडी लन्देओ अपनी सफलता विच्वी को साल होर जोड लन्देओ युनिवर्स्टी दे मेरे एक पुराणे सहयोगी ने मैंनू एहुजा दिल चस्प टांग दस्या जेस नाल उमर्दी बहाने बाजी नू हराया जा सकदा से बिल ने हावर्ड तो वी दे दहाकेट ग्रैजुएशन कीता से चौवी साल तक स्टॉक ब्रोकर रेन तो बाद बिल ने निरना लिया क्यों कॉलेज परफेसर बनेगा बिल दे दोस्ता ने उन्हों चितावनी देती के बड़ी मेनत दा काम है ते उस तो उस उमर्चोंनी मेनत नहीं हो सकेगी पर बिल ने अपने निशाने नों हासल करन्दा पक्का इरादा कर लिया उन्हें अकवंजा साल दी उमर्च युनिवस्टी ओफ इल्ली नाइवेच दाखला लिया पचवंजा साल दी उमर्च उन्हों डिगरी मिली अकवंजा साल दी उमर्च उन्हें दाखला लिया पचवंजा साल दी उमर्च उन्हों डिगरी मिली अज बेलिक वदिया आर्ट्स कॉलेज अंदर डेपार्टमेंट ओफ एक्नॉमिक्स ना चेर्मेन है वो सुखी भी है वो मुस्क्रोंदे होई केंदा है अजे ता मेरी जिन्दगी दे इकतिहाई बेहतरीन साल बाकी हान ज्यादा उमर्दा बहाना सफलता देन वली बिमारी है इन्हों हराओ नहीं ते तो उन्हों हरा देगी कोई आदमी ज्यादा छोटा का दोन है मेरी उमर जे बड़ी काट है वी उमर दी बहाने बाजी दाई के होजे आंग है जिन्हें कई लोकां दे पविखनू चौपट कार देते है तकरीबने एक साल पहला जैरी नादा 23 साला नौजवान मेरे कुल एक समस्या लाकिया जैरी स सर्विस विच एक पैरा ट्रूपर सी ए तो बाद हो कॉलेज गया कॉलेज जान्दे जैरी ने अपनी पतनी थे बच्चेया खातर एक वड़ी ट्रांसफर एंड स्टोरेज कंपनी लेई सेल्स में दा काम केता उन्हें बहुत वदिया काम केता कॉलेज विच वी थे कंपनी पर अज जैरी फिकरमन सी डॉक्टर श्वार्णस उन्हें क्या मेरी किसमत से है मेरी कंपनी ने मैंनू सेल्स मैनेजर बना अंदा निर्ना लिया है ये स्तरह मैं आठ सेल्स मैन अंदा सुपरवाइजर बन जावांगा मैं क्या मुबारका ये ता बहुत वदिया काल है फिर ने महालच की करना चाहिए है कि मैं ये काम ठीक तरह कर सकता जैरी मैं क्या तो अड़ी कंपनी दा जनरल मैनेजर ये समय दा है कि तुसी ये काम पली पांद कर पाओगी नहीं तो तो अनू सुपरवाइजर बनाओदा ही क्यों सिर्फ तिन गल्लानू याद रखो ये हर ठीक हो जाएगी तेली गल्ता ही है उमर दे त्यान ना देओ खेत च कोई बच्चा ताही बंदा मन्या जान दा है जदो ये साबत कर दन दा है क्यों बंदे दे बराबर काम कर सकता है उदी उमर ना ले दा कोई लेना देना नहीं हुंदा तेही तो अनूवी साबत करना तक देओ ताह तुसी अपने आप उन्ने वड़े हो जाओगे दुजी गल्या अपनी परमोशन ते कदे जताओन दी कोशिश ना करो सेल्समेन ना प्रती सनमान वकोना उना तुसला लेना उना नुए मैसूस करवाना कि वो एक टीम दे कप्तान नल काम कार रहे हैं किसे डिक ज्यादा उमर वड़े लोग तो अड़े अधीन काम करन। हर खेतर दा लीडर ये जानलन दा है कि उधी उमर कई हेटलियां तो काट है। एसली एस गल्दी आदत पालो। ये अग्गे ओन वड़े सालांच तो अड़े बड़े काम आएगी जदों तोनू होर वी वड़े ये याद रखो जैरी तो अड़ी उमर तो अड़ियां सफल तामादी राज कदे रुकावट नहीं बनेगी जदों ताक के तुसी अपने आप उनू रुकावट ना बनाओ। अज जैरी दा काम बदिया चल रहे हैं। उनू ट्रांसपोर्टेशन बिजनस पसंद है ते काफी कमाच बहुता स्रीरक पक्याई दी लोड हुं दिया है। जमें स्क्योर्टीज जम्भी मां बेचंच। किसे निवेशिक दा परोसा जितन लई जानता तो डेवाल चेटे होने चाहिए है। ते या फिर तो डेशरते वाली नहीं होने चाहिए है। एस तरह सोचना सरा सर मूर रखता है। असल महत्तवता इस गल्दा है कि तुसी अपना काम किनी चंगी तरह कर देओ। जेकर तुसी अपने काम ते पकड रख देओ। लोग कानू समझ देओ। ता तुसी काफी स्यानी उमर देओ। उमर दा योगता नाल कोई सिद्धा असबांद नहीं कई नौजवाने मैसूस कर दे हन कि अपनी काटू मर दे कारण ही जिंदगी दी दौर्च पिछे है। हो सकता है किसे ओफिस विच कोई असरख्यत आदमी जाओ बंदा जिनों अपनी नोकरी चुट जानदा डर होवे तो अड़े अग्ये वद्धन दी राच रोडे ना हो सकता हो तो अड़े उमर दे ते तो अड़े अनुभव दी काट दा जिकर भी करे। पर तो अनुए हो जी एह हो जे असरख्यत लोकां दियां गल्लां ते त्यान देन दी लोड नहीं है। कंपनी दे मालक, कंपनी दे मैनेजर इस तरह नहीं सोचनगे। हो तो अनुनी जि उमर दी बहाने बाजी दे इलाज एहान कला। अपनी वर्तमान उमर बारे सकरात्मक सोच रखो। सोचो मैं होने होनवी जवाना। ये ना सोचो मैं होन बुड़ा और जुग्यां। नवे निशान्यानू हासल करन दी कोशिश कर दे रहो। इस तरह करोगे तो तो अड़े दिमागी उत्षा आ जाएगा ते तुसी ज्यादा जवान भी दिखन लग जाओगे। दूसरा, इस आवलाओ के तो अड़े कुल किन्ना रचनात्मक समा बचे है। याद रखो ती साल दे आदमी दे कोल अपने जीवन दा सी फीसदी रचनात्मक समा बाकी है। पंजास साल साला बंदे कोल हुनवी चाली फीसदी समा शायद सब तो वदिया समा तो हुने आउना बाकी है। ज्यादा तार लोग जिनना सोच दे हन, जिन्दगी दरसल उन्नी लम्मे हन दे है। तीसरा, पविखचो काम करो जिड़ा तुसी सच मुच करना चौन दे हो। ज़ा तुसी साला पहला शुरू कर देना चाहिदा सी एह सफलता दी सोच है। एदी बजाए सोचो मैं होन शुरू करन जा रहे हैं, मेरे सर्व स्रेश्ट साल जे बाकी हैं सफलो के से टंग नाल सोच दे हैं। चाथा, पर मेरा मामला वक्खर है, मेरा तनसी भी खराब है। हाल दी कड़ में रोड एक्सिडेंटां बारे एक ट्रेफिक एंजीनियर दियां गलां सुनियां। उनना दा कहना सी हर साल इना एक्सिडेंटां वेच चाड़ी हजार लोग मार जान दे हैं। उदी चर्चा दा मुख नुकताए सी के शाइदी कदे कोई सचा एक्सिडेंट हुन्दा एक ट्रेफिक माहर जेड़ी गल कहर या सी हो दा मूल पाव दार्षनेक दे चिन तक सानू सदियां तो से खौंदे आ रहे हैं। हर चीज दा कोई ना कोई कारण होंदे हैं। कोई वी चीज बिना कारण नहीं होंदे हैं। अज बार जेड़ा मौसम हैं वी एक्सिडेंट का कारण नहीं हैं। ओ केड़े खास कारणा तो उस तरह हैं। इमनन दा कोई कारण नहीं हैं। के इंसान दे मामलेज ए नियम दा पवाद हैं। पर शायद ही कोई दिन इस तरह गुजरदा होएं। जदो तुसी किसे नू अपनी बदकिस्मती दा दोश दिन दे ना सुने मैं तो नहीं को दारन दे के समझाणां चौनां के लोकी किस तरह किसमती बहाने बाजी तो पीड़त हों दे हैं। मैं तिन जवान जूनेर एक्जिकेटिव दे नाल हाल दी कड़ी लंच कीता। उस दिन चर्चा दा मुख नुकता सी जॉर्ज सी दा परमोशन। कल तक जॉर जूनू परमोशन क्यों मिले हैं। इन तिन्ने लोका ने एस मुद्धे दा पोस्ट मॉटम कीता थे बड़े कारण लबले है। चंगी किसमत, बटर पॉलिश, प्रेशर, ते जॉर्ज दी पतनी दा सोर्स। मतलब सचाई नुचाड की हर गल कही गई। सचाई ये इसी के ज जूर्ज इस परमोशन ले सब तो वदीक योग सी। ओ अपने काम नूँ चंगे तरीके नल कार रहा सी। ओ ज्यादा मेनत नल काम कार रहा सी। ओ ज्यादा परबावी ते कारज निपन बंदा सी। मैं जान दा सी के उस कंपनी दे सीनेर अफसरा ने बड़े सोच विचार की के ना चारां चोकी नूँ परमोशन देता जाए। मेरे ना निराश दोस्तानों इस समझना चाहिदा सी के कंपनी दे सीनेर अफसर जदो किसे नूँ परमोशन देंदे हन। तो चारे ना लिखके टोपी विच्चो किसे एकदा ना नहीं कट दे। मैं मशीन दे पुर्जे बनाउन वड़ी कंपनी दे सेल्स एक्जेकेटिव नाल बहान ने बाजी दे बारे गल कार रहा सी। उस समस्या नू सुनके रुमांचित हो गया थी। मैंनों अपने जीवन दा एक किस्सा सुनाया। मैं एदा ए ना ता पहलां कदी नी सुनिया। उदा कहना सी। पर हर सेल सेल्स मैन इस गंबीर समस्यानल जूजद है। कली साड़ी कंपनी चे जो कटना हुई वो तो तोनुक वदिया उदारन मिल जाएगा। साड़ा एक सेल्स मैन चार वजे मशीन दे पुर्जियां दा एक वड़ा ओडर लेकिया है। ओडर एक लग बारह हजार डॉलर दा सी। उन्हें इर्खा पर इवदाईता दिती। पर नाल ये भी कहता जौन एक वड़ फेर तो अड़े किस्मत चंगी रही। दिखनवले गालता ही है। कि एक अमजोर सेल्स मैन इस मनननू त्यार ही नहीं सी। कि जौन दे वड़े ओडर नाल किस्मत दा कोई लेना देना नही। जौन उस ग्राग ते कई मीनिया तो मेनत कर रही है सी। उन्हें उत्यद्दा दर्जन लोकाना लम्मिया ते बार बार चर्चावां कीती है। जौन रात नू योजनवा बढ़ाया करदा है क्यों किमे ए ओडर हासल कर सकदा सी। फिर उन्हें साड़े इंशनेरा नल बैठक उस यंतरदी शुरुआती डिजाइन बनवाई। जौन खुश किसमत नहीं सी। जदो ताकि तुसी योजनवाद कम करन दे तरीके नू किसमत दा ना देओ। जेकर किसमत दे सहारे ऐसी जनरल मोटर्स नू एक बार फिर तो गठित करिये। जेकर किसमत ही तया करे के केड़ आदमी मैनेजर बढ़ेंगा किड़ा चपड़ासी ता इस देश दा हर बिजनस चौपट हो जाएगा। एक मिंटली कलप ना करो। जेनरल मोटर्स नू असी किसमत दे सहारे पूरी तरह पुनर गठत करिये। एस कामली असी एक बकसेट सारे वरकरां दे नावानियां परच पर किसमत जद कम कर दी है तरह इसे तरह कम कर दी है। जेडे लोक किसे भी कारोबार्च सिखर दे पौँच दे हम चाहिए वो बिजनस मैनेजमेंट होवे, सेल्स मैनेशिप होवे, कानून, इंजनेरिंग, एक्टिंग, जा कोई होर खेतर। वे इसले ही सिखर दे है क्योंक कारन ते नतीजे दे नियमनू सविकार करो, जा तो अनू लगी कि कोई बंदा खुश किसमत है तो जरा गौर्णल देखो, तद तो अनू देखेगा कि जिनू तुसी पहली नजर चचंगी किसमत समझे सी, दर असलो तियारी योजना ते सफलता दे नजरी ये ता नतीजे है इसे तरह किसे बंदेदी बदकिसमती नू भी गौर्णल देखो, तो अनू उस पिछे भी कुछ कारण मिलनगे, जनाब सफलनू जद चटका लगदा है, तो उस तो कुछ सिख दे है, ये तो मुनाफा चुक दे है, पर जद जनाब असफल हार दे हन, तो अपने असफलता त हासल कीती जा सक दिया, असी किसमत दे सहारे सफल नहीं होंदे, सफलता उना चीजानू करन नालाओं दिया, तो उनासी दानतांच मुहारत हों नाल मिल दिया, जडे सफलता विचे सहाई होंदे है, पर मोशन, जेत, जीवन दियां, चंगियां, चीजांच किसमत दा सहारा न लोग, किस्मत नाले चीजा नहीं मिल दिया, येदी बजाए, तुसी अपने आप ये होजे गुणा दावी कास करो, कि तुसी सच मुच्ची इक जेतू बन जाओ, तानुवाद